ओके, तो अब ये सवाल मुझसे पिछले काफ़ी टाइम से चैनल पे काफ़ी बार पूछा गया है। बहुत सारे यूज़र्स ने M dot two N V M E S S D purchase की है और ये शिकायत की है कि सर मुझे उसमें फुल स्पीड नहीं मिल रही है, जितनी स्पीड एडवर्टाइज़ की गई थी या जितनी स्पीड बताई गई थी, जो सोच के ली थी वो M dot two N V M S S D, उतनी स्पीड मुझे उसमें नहीं मिल रही है। अगर मैं जेन थ्री वाली एस एस डी की बात करूँ तो उसकी जो टॉप स्पीड है वो है साढ़े तीन गीगाबाइट के आसपास, लेकिन बहुत सारे यूज़र ने ये बोला है कि सर सत्रह सौ अठारह सौ मेगाबाइट के आसपास ही स्पीड मिलती है, अंडर टू गीगाबाइट ही रहती है, तीन साढ़े तीन गीगाबाइट की जो स्पीड है वो मुझे नहीं मिल रही है। अब अगर मैं जेन फोर वाली एस एस डी की बात करूं तो एक अच्छी क्वालिटी की जेन फोर एस एस डी होगी तो वो सेवन जी बी प्लस भी जाएगी, सेवन पॉइंट फोर तक भी टच करेगी। लेकिन बहुत सारे यूजर्स ने एक अच्छी क्वालिटी की जेन फोर एस एस D purchase की है, उसके बाद भी उनको वो जो स्पीड है वो नहीं मिल रही है, उनकी एस एस डी कहीं ना कहीं तीन जी बी के आसपास ही परफॉर्म कर रही है। तो ये चीज़ क्यों होती है वो मैं आपको समझाना चाहता हूँ और आपके पर्टिकुलर केस में आपके साथ ऐसा ना हो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए। ओके, तो ये जो M dot two N V M E का स्लॉट होता है ना, फीमेल स्लॉट जो मदरबोर्ड पे होता है, वो दो तरीके के होते हैं, ठीक है। आगे फर्दर भी डिवाइड होते हैं, लेकिन बेसिकली उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। उसमें जो पहले तरीके का स्लॉट होता है वो डायरेक्टली सीपीयू के साथ कनेक्टेड होता है, सीपीयू से चार फिजिकल लेन्स इसको एलोकेटेड होती है। अब वो जिस जनरेशन का मदरबोर्ड है उसमें पीसीआई एक्सप्रेस की जो भी जनरेशन है उसकी चार फिजिकल लेन इस पर्टिकुलर स्लॉट को एलोकेटेड होती है और ये सीपीयू के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, उसकी वजह से इस पर्टिकुलर स्लॉट में बहुत कम लेटेंसी आती है। तो इसमें आप कोई भी M dot two N V M E S S D लगाओगे उसमें आपको फुल स्पीड मिलेगी। जो भी आपके मदरबोर्ड की जनरेशन है और जिस जनरेशन की आपने एस एस डी लगाई है उसके हिसाब से आपको उसमें मैक्सिमम स्पीड मिलेगी। यहाँ पे जनरली स्पीड का इश्यू नहीं आता है। अगर जेन थ्री वाला स्लॉट है और जेन फोर वाली एस एस डी लगा ली है तो वहाँ पे डेफिनेटली स्पीड हाफ होगी, लेकिन अगर जेन फोर वाला स्लॉट है और उसमें आपने एक अच्छी क्वालिटी की जेन फोर एस एस डी लगाई है तो इसमें आपको स्पीड का कोई भी इशू नहीं आएगा, फुल स्पीड मिलेगी विथ लोवेस्ट लेटेंसी। लेकिन अभी दिक्कत यह है कि ये जो स्लॉट होता है जो कि डायरेक्टली सीपीयू के साथ कनेक्टेड होता है और चार फिजिकल लेन्स इसको एलोकेटेड होती है, रिजर्व्ड होती है, ये महंगे मदरबोर्ड पे ही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। किसी भी कंपनी में किसी भी प्रोसेसर की जनरेशन में तीन अलग अलग कैटेगरी के चिपसेट होते हैं। एक होता है सबसे मेन चिपसेट, सबसे महंगा चिपसेट, एक होता है मिड रेंज कैटेगरी का चिपसेट और एक होता है सबसे लोअर एंट्री लेवल चिपसेट, ठीक है। तो जो मेन चिपसेट होता है और मिड रेंज कैटेगरी का चिपसेट होता है उसमें तो ये स्लॉट आपको देखने को मिल जाएगा उसके मदरबोर्ड पे, जो कि डायरेक्टली सीपीयू से कनेक्टेड होगा। लेकिन जो एंट्री लेवल चिपसेट होता है, जो कि बजट चिपसेट होता है, आठ दस हज़ार का मदरबोर्ड होता है उसका, उसमें ये पर्टिकुलर स्लॉट हमें देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो उसमें हमें जो M dot two N V M E का स्लॉट देखने को मिलता है ना, वो होता है ये दूसरे तरीके का स्लॉट जो कि डायरेक्टली चिपसेट के साथ कनेक्टेड होता है, सीपीयू के साथ कनेक्टेड नहीं होता है, ठीक है। और चिपसेट और सीपीयू एक लिंक से कनेक्टेड होते हैं। लेकिन ये जो दूसरे तरीके का स्लॉट है जो कि चिपसेट से कनेक्टेड होता है और सस्ते मदरबोर्ड पे मिलता है, उसमें लेंस में कहीं ना कहीं कटौती की जाती है। हो सकता है कई बार उसको चार लेंस भी एलोकेट की जाती है, कई बार वहाँ पे लेंस की कटौती करके वहाँ पे दो ही लेंस का एलोकेशन होता है। कई बार ये भी होता है कि जेन फोर वाला मदरबोर्ड है जो main M dot two N V M E slot है जो सीपीयू से कनेक्टेड है, उसमें तो जेन फोर का सपोर्ट होता है, लेकिन ये जो दूसरा स्लॉट होता है जो कि चिपसेट से कनेक्टेड होता है उसमें पीसीआई एक्सप्रेस जेन थ्री का ही सपोर्ट होता है और कई बार वहां पे भी लेंस की कटौती की गई होती है, चार की जगह पे दो ही लेंस एलोकेटेड होती है। उसकी वजह से आपको ये जो स्पीड का इश्यू है ना वो होता है। अभी आगे समझाता हूँ कैसे। तो फॉर एग्जाम्पल मान लो कि आपने ये पर्टिकुलर मदरबोर्ड परचेज किया है अब इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में आप जाके देखोगे तो जैसे मैंने कहा इस पर तीन M dot two N V M E के स्लॉट हैं, ठीक है। तो उसका जो स्टोरेज डिपार्टमेंट है उसमें क्लियरली लिखा होता है कि जो सबसे पहला वाला है, सबसे ऊपर वाला, वो सीपीयू के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पे सीपीयू लिखा हुआ है, that means ये जो सबसे पहला वाला हीट सिंक वाला वो डायरेक्टली सीपीयू के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप एक अच्छी क्वालिटी की एसएसडी लगाते हो तो कोई भी इशू नहीं आएगा, बहुत सही चलेगी, बहुत कम लेटेंसी के साथ चलेगी और बहुत सही परफॉर्मेंस मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये जो नीचे के दो हैं उसमें थोड़ा सा आपको स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। तो नीचे वाले दो हैं वो चिपसेट के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। सबसे पहला वाला सीपीयू के साथ, लेकिन नीचे के दो एम डॉट टू है वो चिपसेट के साथ है। अब उसमें भी जो ऊपर वाला है, दो में भी जो ऊपर वाला है उसमें आपको जेन फोर का सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। जेन फोर बाई फोर पे वो चलेगा, लेकिन जो नीचे वाला है वो जेन थ्री बाई फोर पे चलेगा, ठीक है ना। अब ये इंटेल की ट्वेल्व जेन का मदरबोर्ड है तो बहुत सारे लोगों को लगेगा कि भाई ट्वेल्व जेन में तो जेन फाइव का भी सपोर्ट है, लेकिन जेन फाइव का सपोर्ट आपको मिलता है सिर्फ पीसीआई एक्सप्रेस लेन्स में, और वो भी जो मेन चिपसेट होता है ना उसमें। ये सेकेंडरी चिपसेट है, बजट चिपसेट है, तो इसमें आपको जेन फोर का ही सपोर्ट मिलेगा, चाहे हम पीसीआई एक्सप्रेस लेन्स की बात करें, पीसीआई एक्सप्रेस जो स्लॉट है उसमें भी, और जो M dot two N V M E slot है उसमें भी। तो जो सबसे पहले वाला स्लॉट है वो सीपीयू के साथ कनेक्टेड है, उसमें जेन फोर बाई फोर का सपोर्ट है, यानी कि इस पे आप 980 pro, 990 pro, WD की 850, 850X सारी जो जेन फोर वाली अच्छी क्वालिटी की एसएसडी है वो लगा सकते हो। ये जो दूसरा वाला स्लॉट है जो कि चिपसेट के साथ कनेक्टेड है, इसमें भी आप एक जेन फोर वाली एसएसडी लगा सकते हो, लेकिन इसमें आपको ये पहले वाले ऊपर वाले जैसा परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा, ठीक है। मैं यहाँ पे सिक्वेंशियल परफॉर्मेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, जो लेटेंसी है, जो रिस्पॉन्सिवनेस है, स्नैपीनेस है, वो आपको नहीं मिलेगी। तो अगर इस टाइप का कोई मदरबोर्ड है जिसमें आपको दो स्लॉट है, एक सीपीयू के साथ कनेक्टेड है, तो आपको अनडाउटेडली जो आपकी एसएसडी है जिसको आपको बूट ड्राइव बनाना है, अच्छी क्वालिटी की एसएसडी जो आपने ली है उसको उसी पहले वाले स्लॉट पे ही कनेक्ट करना चाहिए, वहाँ पे आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा, ठीक है। अगर आप उसे दूसरे वाले स्लॉट पे लगा देते हो तो उसमें आपको सिक्वेंशियल परफॉर्मेंस तो उतना ही मिलेगा। अगर आप क्रिस्टल डिस्कमार्क में उसे बेंचमार्क करोगे तो आंकड़ों में इतना ज़्यादा फर्क नहीं आएगा, लेकिन जो स्नैपीनेस है, रिस्पॉन्सिवनेस है, उसमें फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ये चिपसेट के साथ कनेक्टेड है और चिपसेट फिर सीपीयू के साथ कनेक्टेड होता है, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं डेटा राउट होता है तो लेटेंसी बढ़ जाती है, ठीक है। और जो तीसरा और फाइनल स्लॉट है उसमें तो जेन फोर का भी सपोर्ट नहीं है, जेन थ्री का सपोर्ट है, जेन थ्री बाई फोर का, ठीक है। तो इसमें आप एक अच्छी क्वालिटी की जेन फोर एसएसडी लगा देते हो, आपको पता नहीं है उसकी वजह से, तो यहाँ पे आपको तीन जीबी से ज़्यादा स्पीड नहीं मिलेगी क्योंकि स्लॉट की लिमिटेशन है, ठीक है। आपने एसएसडी तो अच्छी लगाई है, आपको लगेगा कि सेवन जीबी प्लस जानी चाहिए, लेकिन वो नहीं जाएगी। अब ये दूसरा मदरबोर्ड है उसी ट्वेल्व जेन का, लेकिन बिल्कुल सबसे लोअर मदरबोर्ड है, सबसे एंट्री लेवल चिपसेट है 610, जो कि आठ दस हज़ार का मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा, शायद उससे भी सस्ता मिलता है। तो इस पर एक ही एम डॉट टू स्लॉट है। और जनरली मैंने ऐसा देखा है कि जिस भी मदरबोर्ड पे जो बजट मदरबोर्ड होते हैं आठ दस हज़ार के, बारह हज़ार के, उस पर अगर एक ही एम डॉट टू स्लॉट है तो वो सीधा सीधा चिपसेट के साथ कनेक्टेड होता है, सीपीयू के साथ कनेक्टेड नहीं होता है, ठीक है। अब ये उसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है, इसमें स्टोरेज में जाकर आप देखोगे तो चिपसेट के थ्रू ही कनेक्टेड है, ठीक है, सारे के सारे स्लॉट। इसमें एक ही एम डॉट टू स्लॉट है और वो भी चिपसेट के साथ कनेक्टेड है और वो भी जेन थ्री वाला स्लॉट है, ठीक है। सिक्स सिक्सटी में तो आपको जेन फोर वाला स्लॉट भी मिल जाएगा, लेकिन अगर आप एच सिक्स टेन वाला कोई मदरबोर्ड लोगे तो उसमें आपको जेन थ्री का ही स्लॉट मिलेगा और वो भी एक ही स्लॉट मिलेगा और वो भी चिपसेट के साथ कनेक्टेड होता है। और चिपसेट में क्या होता है कि चिपसेट के साथ ये एक ही एम डॉट टू कनेक्टेड नहीं होता, ठीक है। नीचे के जो चार सेटा पोर्ट हैं वो भी चिपसेट के साथ कनेक्टेड होते हैं, यूएसबी वाले भी इसके साथ कनेक्टेड होते हैं, जो पीसीआई एक्सप्रेस जो एक्स वन स्लॉट होते हैं वो भी चिपसेट के साथ कनेक्टेड होते हैं। अब चिपसेट और सीपीयू भी कहीं ना कहीं चार लेन से कनेक्टेड होते हैं, तो उनके बीच में भी जो रास्ता है वो लिमिटेड है, जो बैंडविड्थ है वो लिमिटेड है, ठीक है। और उसमें भी चिपसेट को ये जो बैंडविड्थ है वो बहुत सारी चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूट करनी होती है, सिर्फ M dot two N V M E slot को नहीं, ठीक है। जैसे मैंने कहा U S B, SATA, PCI Express के जो एक्स वन है वो भी, फिर वाईफाई है, मतलब पीसीआई एक्सप्रेस के जो बड़े स्लॉट हैं, जो रैम है और जो main M dot two slot है उसको छोड़ के जितनी भी चीज़ें होती हैं पूरे मदरबोर्ड पे वो सारी की सारी चिपसेट से कनेक्टेड होती है। और जैसे मैंने कहा चिपसेट के पास भी एक लिमिटेड बैंडविड्थ है, ठीक है। तो चिपसेट ऐसा नहीं कर सकता कि वो सारी की सारी बैंडविड्थ जो एम डॉट टू स्लॉट है उसको एलोकेट कर दे। तो सम टाइम ऐसा होता है जब चिपसेट बिजी होता है या बहुत सारी चीज़ें और भी चल रही होती है, दूसरी लेन्स भी साथ में चल रही होती है, तब चिपसेट ये जो पर्टिकुलर एम डॉट टू slot है उसमें बैंडविड्थ में कहीं ना कहीं कटौती करता है, यानी कि चार लेन्स की जगह उसे फिजिकली दो ही लेन्स का एलोकेशन किया जाता है। तो उस पर्टिकुलर स्लॉट पे अगर आपने कोई अच्छी क्वालिटी की जेन थ्री वाली भी एस एस डी लगाई है, जैसे कि एस एन फाइव सेवेंटी है या सैमसंग की 980 है या 970 evo plus है, तो उसमें भी आपको तीन साढ़े तीन गीगाबाइट का परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। आपको वहाँ पे अंडर टू गीगाबाइट यानी कि सत्रह सौ अठारह सौ मेगाबाइट के आसपास ही परफॉर्मेंस मिलेगा, ठीक है। तो आपको ये लगेगा कि क्या मेरी एस एस डी ख़राब है या कुछ गड़बड़ है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपका जो स्लॉट है वो कहीं ना कहीं दो ही लेन से एलोकेटेड है, तो उसमें आपको मैक्सिमम स्पीड नहीं मिलेगी। अब गलती से आपको पता नहीं है ये सारी चीज़ें और वहाँ पे आपने एक जेन फोर वाली एस एस डी लगा दी तो भी आपको अंडर टू गीगाबाइट का ही परफॉर्मेंस मिलेगा। जो सेवन जी बी प्लस की स्पीड है वो वहाँ पे आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि आपका जो स्लॉट है वो एक तो जेन थ्री वाला है, प्लस वहाँ पे फिजिकली दो ही लेन्स का एलोकेशन है, ठीक है। अब ये बेस्ट एग्जाम्पल है इस चीज़ को समझने के लिए। ये कोई यूज़र है अमेजन का, उसने S N five seventy purchase की, पाँच सौ जी बी वाला मॉडल अट्ठाईस सौ में, ठीक है। उसमें उसको सत्रह सौ मेगाबाइट के आसपास ही स्पीड मिल रही है और उस यूज़र को फॉर्चुनेटली पता है कि उसका जो मदरबोर्ड है वो एच चार सौ दस वाला है, जिसमें जेन थ्री बाई टू का ही स्लॉट है, ठीक है। जेन थ्री बाई फोर वाला होता तो फुल स्पीड मिलती, लेकिन जेन थ्री बाई टू होने की वजह से उसको हाफ स्पीड ही मिल रही है, जो कि सत्रह सौ मेगाबाइट के आसपास है। तो बहुत बार तो यूज़र को पता होता है कि उसके मदरबोर्ड में या लैपटॉप में जेन थ्री बाई टू वाला ही स्लॉट है, तो वो इस चीज़ से ओके होते हैं। वो लोग हार्ड ड्राइव से कहीं ना कहीं अपग्रेड कर रहे होते हैं, तो वो तो हार्ड ड्राइव के कंपेरेटिवली तो हंड्रेड मेगाबाइट से सत्रह सौ मेगाबाइट पर अगर आप आ जाते हो तो बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट है। Plus hard drive S S D में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लेकिन बहुत बार यूज़र को पता नहीं होता, तो वो ये एस एस डी परचेज करके लाते हैं और कहीं से सुन लिया होता है कि पैंतीस सौ मेगाबाइट के आसपास मिलेगी, लेकिन फिर भी नहीं मिलती है, तो फिर वो कंप्लेन करने लगते हैं कि या तो मेरी एस एस डी ख़राब है या तो मेरे को चीट कर लिया। बहुत सारे सवाल होते हैं, ठीक है। लेकिन I hope कि फाइनली अब आपको समझ में आ गया होगा। और अगर मैं लैपटॉप की बात करूँ तो लैपटॉप में तो मैंने मेजोरिटी टाइम ऐसा देखा है, जो महंगे लैपटॉप होते हैं उनकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो एंट्री लेवल के बजट कैटेगरी के भी लैपटॉप होते हैं उसमें भी आज क्योंकि NVMe का ज़माना है तो NVMe slot तो हर जगह मिलता है, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं लेंस की कटौती की गई होती है। वहाँ पे फिजिकली दो ही लेन का सपोर्ट होता है, या तो जेन फोर सपोर्टेड है फिर भी वहाँ पे जेन थ्री का ही स्लॉट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
सम टाइम मैंने ऐसा भी देखा है कि जेन फोर वाला ही स्लॉट है, लेकिन वहाँ पे भी फिजिकली दो लेंस का ही एलोकेशन किया गया होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है, ठीक है। और फाइनली इस वीडियो की सीख यही है कि अगली बार जब आप सिस्टम डिज़ाइन करें या मदरबोर्ड सिलेक्ट कर रहे हैं तो आपको ऐसा ही मदरबोर्ड सिलेक्ट करना है जिसमें एटलीस्ट एक स्लॉट ऐसा हो जो कि डायरेक्टली सीपीयू के साथ कनेक्टेड हो और उसमें कोई भी लेंस की कटौती ना की गई हो, ठीक है। आपने बजट कैटेगरी का मदरबोर्ड ले लिया तो मेजोरिटी चांसेस है कि वहाँ पे ऐसा ही स्लॉट होगा जो कि चिपसेट के साथ कनेक्टेड होगा और उसमें भी लेंस की कटौती की गई होगी, ठीक है ना। सो I hope जो भी बताया, जो भी समझाया समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी कोई इशू है तो पूछिए, I definitely answer you. Thank you so much.